चीन के बारे में जो video viral हुई तो इसके बारे में तो मुझे बहुत खुशी है। खुशी इसलिए नहीं है कि मेरा video viral हुआ या उसको दो दिन में बीस लाख व्यूज़ मिले, ये बड़ी बात नहीं है। बड़ी बात ये है कि ऐसी संख्या कि इसे इतने ज़ोर शोर से देखा जा रहा है, समझा जा रहा है, बीस लाख तक लोगों ने देखा, ये एक मैसेज है, संदेश है चीन के लिए कि भारत के लोग बहुत संजीदा हैं, इस बात को लेकर बहुत नाराज हैं उनसे। ऐसे ही जो मैसेज या संदेश था उसके अनुसार बहुत युवाओं ने, आप देखेंगे कितनों ने लिखा है कि उन्होंने अपने Chinese apps uninstall कर दिए। तो ये भी एक संदेश जाएगा, जब यहाँ करोड़ों में ऐप्स uninstall होंगे तो हम जो ये कह रहे हैं या कर रहे हैं भारत के इतने लोग, वो एक आंकड़ा बन के चीनी सरकार को एक संदेश के रूप में जाएगा और जाना भी चाहिए इस वक्त जब वो हमें इस सीमा पर सता रहे हैं, घुसपैठ कर रहे हैं, तो उन्हें ये पता लगे कि भारत का, भारत के सैनिक सिर्फ जवाब नहीं देंगे, देंगे और मुंह तोड़ देंगे, मगर जनता उनके साथ खड़ी है, वो अपने बटुए से, वॉलेट से सेना की बुलेट का बराबर का साथ दे रहे हैं। तो जब हमारे आंकड़ों की बात चली तो जब ऐप्स करोड़ों में हटने लगे मोबाइल से, उन्हें वहां सीधा पता चलता है ये। उसी तरह जब ऑर्डर्स कैंसिल होने लगे, जो हमारे बिजनेस व्यापारी हैं जिन्होंने china से सामान मंगाया, वो सब ऑर्डर्स कैंसिल हो, जो यहाँ हैं वो गोदामों में रह जाएं, तो एक बहुत जोर का संदेश जाएगा कि चीन को भारत से टक्कर लेने में बहुत घाटा है। वहां की जो जनता है वो उनसे ही रूठ ना जाए, क्योंकि चीन की जनता का एक सहारा है व्यापार, वरना वो बिना अधिकार के बंधुआ मजदूर की तरह वहां पड़े हैं, मगर व्यापार से जो उनको पैसा आता है उसकी एक खुशी है। अब वो भी डगमगाने लगे तो एक विद्रोह जरूर हो सकता है। तो इसलिए ये जरूरी है कि हम बहुत संख्याओं में ये अपना बॉयकॉट जो है वो असरदार करें। ये सबसे बड़ा मैसेज है, संदेश है चीन को अपने नाकामयाबी का कि दुनिया में लोग इससे कितने गुस्से में हैं और नफरत करते हैं। तो ये अगर एक दुनिया भर में मुहिम चले तो इससे बहुत कुछ बदल सकता है चीन में। तो मैं दुनिया भर के लिए भी एक आह्वान देने वाला हूं। तो मुझे उम्मीद है कि हमारे भारतीय सब एक उदाहरण बनाकर दुनिया को एक रास्ता दिखाएंगे।